दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको बकरे का फेफड़ा, हार्ट खिसका की रसेदार रेसिपी बनाना बताऊंगी। दोस्तों, बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही कम समय में मैंने इसको आपको बहुत ही जल्दी समझा दिया है सारे मतलब इसको बनाने का तरीका। दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, तभी जाके आपको सारे बातें अच्छे समझ में आएंगी। तो देख सकते हैं कितना लजीज अगर आपको बनाना है तो आप वीडियो में बने रहिए। देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने लिया है बकरे के दो फेफड़ा। फेफड़े को आप कम ज़्यादा भी ले सकते हो, आपके ऊपर है कि आप कितना बनाना चाहते हैं। और यहाँ मैंने लिया बकरे का दिल, आप देख सकते हैं ये मैंने दो दिल भी लिया है साथ ही। उसके बाद यहाँ मैंने लिया दो खिसका, जो बकरे में होता है दोस्तों, दो खिसका है। उसके बाद दोस्तों ये जो फेफड़े में नली में आंत लगी हुई होती वो आंत है जो मैंने इसे साफ़ कर लिया है। चूल्हा मैंने जला दिया है, उसमें मैंने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई मैंने डाल दिया दो गिलास जितना पानी। पानी जब तक गर्म हो रहा तब तक हम फेफड़ों को काट के तैयार कर लेंगे। तो फेफड़ा यहाँ मैंने छोटा छोटा कट कर रही हूँ, आपके ऊपर है दोस्तों आप इसे किस तरीके से काटना पसंद करते हैं। पानी इधर बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म हो गया है। गर्म पानी में हम डाल देंगे जो हमने सारे फेफड़े के पाठों को कट किया है। इसको डालने के बाद दोस्तों इसमें ऐड कर देंगे हम आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। उसके बाद डालेंगे आधा चम्मच नमक। इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम पानी में मिला देंगे। इससे क्या होता है दोस्तों, स्मेल नहीं आएगा और अच्छा स्वाद भी आएगा खाने में। तो इनको हम अच्छे से मिलाने के बाद ढक देंगे छः सात मिनट के लिए मीडियम आंच पे इसे अच्छे से हम पका लेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए और लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों, यहाँ बातें करते करते ये अच्छे से उबल भी गया है, तो इसे हम खोल के चेक कर लेते हैं। अगर ये अच्छे से उबल गया है तो इसे हम निकाल के बाहर कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये परफेक्ट अच्छी तरीके से उबल गया है। इसमें हल्दी नमक लग तो रहा है कि अच्छे से सोख कर लिया है। तो अब इसे हम कढ़ाई से निकाल के अलग थाली में रख लेंगे। दोस्तों, अभी तक इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आप हमें फॉलो नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए आईडी पे आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं। तो इधर ये तैयार हो गया है। चूल्हे पे मैंने दूसरा कढ़ाई भी रख दिया है। इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा वैसे इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च और एक बारीक काट के प्याज। तो तड़कों को हम अच्छे से लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। तड़का जब अच्छे से भुन के तैयार हो जाए दोस्तों तो आप इसमें फेफड़े को ऐड कर दें।
जैसे हम इसी में डाल देते हैं। इनको हम तेल के साथ अच्छे से मतलब फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, फ्राई करने से क्या होता है, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। इस बात का आप ज़रूर याद रखें कि इसको आपको तेल में अच्छे से फ्राई करना है तड़कों के साथ। तो यहाँ मैं इसे तड़कों के साथ अच्छे से भून के तैयार कर लूँगी। तो तेल में जैसे अच्छे से फ्राई हो जाएगा वैसे इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। तो इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच डालेंगे मीट मसाला, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, तीखी लाल मिर्च डालेंगे एक चम्मच, एक चम्मच डाल देंगे धनिया का पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट और तीन टमाटर का पेस्ट ऐड कर देंगे। तीन सारे मसालों को हम एक साथ ही डाल देंगे। सारे मसाले एक साथ डालने के बाद इनको हम अच्छे से मिला देंगे फेफड़ों में। तो मसालों को दोस्तों हम बहुत ही अच्छे से भून के तैयार करेंगे। मसाला जितना अच्छा भुना रहेगा उतना ही अच्छा स्वाद आएगा ये खाने में भी। वैसे दोस्तों फेफड़े की बहुत अलग अलग रेसिपी मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिया हुआ बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने मसालों को बहुत ही अच्छे से फेफड़ों के साथ फ्राई कर लिया है, इनको भून लिया है। तो ये जैसे अच्छे से भून के तैयार हो जाए वैसे आप इसमें पानी डालने की तैयारी कर लें। तो ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से लगने लगा है, तेल ऊपर आ गए हैं उभर के। इसी तरीके से सेम आपको फ्राई कर लेना है। तो इसमें आपको पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना है पकने भर के लिए। और मसाला मैंने पहले भी भून के अच्छे से तैयार कर लिया है फेफड़ों के साथ। तो यहाँ मैंने डेढ़ गिलास जितना पानी ऐड कर दिया है। ऊपर से मैंने हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। अगर आपको हरा धनिया नहीं पसंद है तो स्किप भी आप इसे कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों इसे ढक के छः सात मिनट के लिए और पकाएंगे। तो मैंने इसे टोटल पाँच छः ही मिनट छः मिनट टोटल पकाया है। और आप देख सकते हैं छः मिनट के बाद ये कितना लजीज और कितना अच्छा दिख रहा है, कितना प्यारा दिख रहा है दोस्तों। चूल्हे की आंच मैंने निकाल दिया है पूरा। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बना हुआ है दोस्तों। स्वाद मतलब खुशबू से पता चला इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही प्यारा खुशबू आ रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, पास से यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है, देख के मुंह में पानी आपके आ रहा है ना दोस्तों। सच में मुझे भी आ गया था दोस्तों। तो अब इसे चूल्हे पर से उतार के हमने नीचे रख लिया है और अब इसे सर्व करूँगी। फिर से मैं ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दूँगी। ऊपर का हरा धनिया डालने से दोस्तों बहुत ही अच्छा फ्लेवर और अच्छा इसका खुशबू आता है धनिया का। ऊपर से मैंने हरा मिर्च भी ऐड कर दिया है दो ठी तीखे के लिए। और ये देखिए कंप्लीट है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये चावल रोटी किसी के साथ भी खाएंगे बहुत ही अच्छा लगेगा, या आप इसे ऐसे भी टेस्ट करेंगे खाएंगे तब भी, भी ये अच्छा लगेगा। तो निकाल लेते हैं इसे हम प्लेट में।
तो ये देखिए दोस्तों, बकरे के यहाँ मैंने दिल, फेफड़ा और खिसका बनाया है। देख, दिखने में तो नहीं पता चल रहा है ना कि यहाँ मैंने फेफड़ा, दिल और खिसका बनाया है। लग रहा है कोई मीट वगैरह बना है, कितना अच्छा खुशबू मोहल्ले वालों को पता चल रहा होगा कि क्या बन रहा है। लगता है आज पार्टी है इस घर में, ऐसा लग रहा होगा, इतना अच्छा खुशबू है। तो दोस्तों ये पूरी तरह से बन के कंप्लीट है। यहाँ पे अब मुझसे रहा नहीं जा रहा, मैं इसे खा के आपको बताती हूँ कि इसका स्वाद कैसा है। उठाते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म भी है साथ ही। ये देखिए पहले आप, कितना अच्छा जूसी दिख रहा है, बहुत ही अच्छा इसका मतलब जूसी जूसी दिख रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। बहुत ज़्यादा गर्म है दोस्तों, छुआ नहीं जा रहा, फिर भी यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा ये बना हुआ है, पक गया है। हम्म, क्या लजीज, वाह क्या स्वाद है दोस्तों, सच में आप खाते जाओगे खाते जाओगे आपका मन ही नहीं भरेगा, इसका स्वाद इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है खाने में। हम्म, वाह क्या रेसिपी है, सच में बहुत ही अच्छी रेसिपी है दोस्तों, यकीन मानिए बहुत ही अच्छी। अगर आप एक बार इस तरीके से बना के खाएंगे तभी आपको इसकी अहमियत पता चलेगी। तो चलिए दोस्तों, यहाँ मैंने आपको बना के दिखा दिया, खा के भी बता दिया। फिर मिलेंगे आपको एक नई रेसिपी के साथ।